नमस्कार, स्वागत है आपका ई विद्या चैनल नंबर नाइन पर। मैं हूँ देवेंद्र त्रिपाठी। आज के इस सेशन में हम आपके लिए लेकर आए हैं Social Science का एक Social Science सब्जेक्ट रहेगा और उसमें जो विषय है वो बहुत रोचक है और बहुत ही प्रासंगिक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और क्योंकि आज राष्ट्रीय युवा दिवस हम मना रहे हैं, राष्ट्रीय युवा दिवस हम क्यों मनाते हैं ये भी बताएँगे और सर से मैं पूछूँगा, जो हमारे आज के मेहमान हैं उनसे पूछूँगा। लेकिन इसमें दोस्तों विषय जो रहेगा आज का, शारीरिक शिक्षा और व्यक्तित्व विकास, ये विषय है Social Science के सब्जेक्ट के अंतर्गत। और क्योंकि समय जिस तरह का चुनौतीपूर्ण समय है, जिस तरह की परिस्थितियाँ बदल रही हैं धीरे-धीरे, उसमें ये विषय बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है। तो ये विषय आपके लिए भी बहुत दिलचस्प होने जा रहा है। आप लगातार हमारे साथ बने रहिए और आगे बढ़ें इससे पहले हम अपने मेहमान का, अपने विशेषज्ञ का आप सभी से परिचय कराते हैं। हमारे साथ हैं डॉक्टर अतुल दुबे, जो कि D S S N I N N C R T Delhi में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है और उम्मीद करते हैं हमारे दर्शकों को आज बहुत अच्छी जानकारियाँ इस टॉपिक पर मिलने वाली हैं। और जी, आगे बढ़ने से पहले, सवाल और जवाब का सिलसिला शुरू करने से पहले अपने दर्शकों को बता दें कि इंटरैक्टिव लाइव सेशन में आप हमारे साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, आप एक्सपर्ट से सवाल पूछ सकते हैं।
धन्यवाद त्रिपाठी जी।
इसके लिए आप नोट कर सकते हैं फ़ोन नंबर। फ़ोन नंबर है double eight double zero double four zero double five nine, आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। इसके अलावा आप ईमेल एड्रेस भी नोट कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस है D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot I N. तो ये मीडियम है आपके पास जिनसे आप अपनी बात, अपने प्रश्न, अपनी प्रतिक्रिया हम तक पहुंचा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले सर से मैं आग्रह करूंगा कि यही बताएं कि आज हम राष्ट्रीय युवा दिवस क्यों मना रहे हैं, क्या प्रसंग है इसका, क्या प्रासंगिकता है इसकी।
धन्यवाद देवेंद्र जी, और आप सबको भी, केवल राष्ट्र को नहीं पूरे वैश्विक स्तर पे, ग्लोबल लेवल पे आ, सबको राष्ट्रीय युवा दिवस की शुभकामनाएं।
जी।
और जैसा कि ऐतिहासिक तथ्य है, विक्रम संवत 1920 को मकर संक्रांति के दिन, यानी कि 12 जनवरी के वो दिन था जब स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था।
जी, जी।
और स्वामी विवेकानंद एक बहुत ही क्यूरियस, थोड़े से शैतान जैसे एक स्टूडेंट हुआ करते थे, और उनकी उसी क्यूरियसिटी और उनकी उसी छोटी मोटी शैतानियों के कारण ही वो नरेंद्र नाम का जो लड़का था वो स्वामी विवेकानंद से उनके नाम से वैश्विक पटल पे छाए। और शिकागो में जो कुछ भी हुआ था वो इतिहास है, और मेरे ख्याल से पूरा देश उसको जानता है, समझता है कि, कि सनातन या भारतीय जो परंपरागत ज्ञान है उसको लेकर के किस स्तर पे हमने विश्व में अपनी धाक जमाई थी।
जी, और न सिर्फ जानता है बल्कि शिकागो में जो स्वामी विवेकानंद जी ने जो भाषण दिया था धर्म को लेकर के भारत की समझ के बारे में, वो निश्चित तौर पर पूरे विश्व के लिए भी और साथ ही साथ भारत के लोगों के लिए बहुत ही गौरव का विषय है और गौरव करते हैं हम आज भी उस पर।
जी, दरअसल क्या है कि रिलीजन या धर्म की जो बात की गई थी, तो धर्म को उन्होंने जिस तरह से एलेबोरेट किया था उसका एक महत्वपूर्ण चीज़ था कि धर्म मीन्स दायित्व।
जी, ड्यूटी।
अगर हम कहते हैं तो धर्म का मतलब कोई केवल पूजा पद्धति नहीं, वो दायित्व की बात की गई थी कि what is your responsibilities, your responsibilities is your religion.
ji.
इस तरह से उस चीज़ को थोड़ा सा एलेबोरेट किया गया था। और वैसे भी हम कहते हैं भैया ये काम करना हमारा धर्म है, वो धर्म इसलिए है क्योंकि वो दायित्व है हमारा, चाहे वो प्रकृति की सेवा हो, चाहे परिवार की सेवा हो, या किसी भी मानवता की से रिलेटेड कुछ हो।
जी। जी, जी, जी। जी, जी, जी। तो बहुत ही महत्वपूर्ण दिन और बहुत ही महत्वपूर्ण इसलिए क्योंकि स्वामी विवेकानंद युवाओं के लिए प्रेरणा स्रोत हैं और बहुत सारे युवा दशकों से लगातार स्वामी विवेकानंद के विचारों को पढ़ते हुए लगातार आगे बढ़ते रहे हैं और आगे बढ़ते रहेंगे। उम्मीद करते हैं आपको भी स्वामी विवेकानंद के विचार बहुत पसंद आते होंगे और अच्छे लगते होंगे। सर आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न मैं पूछना चाहूँगा कि जिस तरह के वातावरण का इस समय बना हुआ है, जिस तरह का वातावरण है, ऐसे में न्यू एजुकेशन पॉलिसी जब लाई गई तो उसका मकसद था कि पूरा जो शिक्षा का ढांचा है उसको बदला जाए और बच्चों को बदलती, बदलते समय के हिसाब से तैयार किया जाए, ये शैक्षिक जो संसाधन है, मानव संसाधन है, वो उस हिसाब से तैयार हो। तो क्या इसमें फिजिकल एजुकेशन यानी शारीरिक शिक्षा और व्यक्तित्व विकास को उतना महत्व दिया गया है जितनी कि आज के समय में प्रासंगिकता है या ज़रूरत है?
देवेंद्र जी देखिए क्या है, <clears throat> शिक्षा को अगर आप देखें तो किसी भी प्रकार के अनुभव को के अंदर अगर हम प्रावीण्य ला रहे हैं, दक्षता बढ़ा रहे हैं हमारी, तो that is all because of शिक्षा। हमने कोई अपने अनुभवों को सुधार किया है, मतलब हमने कोई ज्ञान ग्रहण किया है, कोई शिक्षा ग्रहण की है।
जी। जी।
अनफॉर्चुनेटली सदियों से क्या चला रहा है कि केवल एक रोटनाइज्ड मेमोरी फॉर्म की जो आपकी एबिलिटी है, आपके व्यक्तित्व का एक पक्ष है कि चीज़ों को अच्छे से रट लेना और एक उचित समयांतराल के बाद में उन रटी हुई चीज़ों को प्रदर्शित कर देना, तो आप एक शिक्षित व्यक्ति माने जा रहे हैं। आपके पास में बहुत सारे रंगीन कागज़ के टुकड़े हैं जिनको कि मार्कशीट या डिग्री के नाम से जाना जाता है, वह आपकी शिक्षा का एक स्तर माना जाता है, माना जाता रहा है। अब क्या हो रहा है कि जो एनईपी की बात की जा रही है, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की बात की जा रही है, तो उसको केवल हम इंडियन पर्सपेक्टिव से भी नहीं चले सोचें। एक बार गिलफोर्ड का जो एजुकेशन का मॉडल था जिसमें कॉग्निटिव, कॉग्निटिव एक्सेस कर के करीब 156, 57 के आसपास उन्होंने टोटल ट्रेट्स बताई थी कि इंटेलिजेंसिया की ये ट्रेट्स हो सकती हैं। या टू फैक्टर थ्योरी की जो बात की गई थी कि एक जी लेवल, एक जनरल इंटेलिजेंसिया होता है, एक स्पेसिफिक इंटेलिजेंसिया होता है। तो हमारे यहाँ पर इतने सारे कौशल, इतने सारे गुण, इतने सारी विधाएं हैं जिसमें कि व्यक्ति अपने अंदर एक प्रावीण्यता, अपने अपने अंदर एक एक दक्षता डेवलप कर सकता है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति इसी की बात करती है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति का मतलब ये है कि यदि व्यक्ति के अंदर, बालक के अंदर इनहेरिटेड बहुत सारे पोटेंशियल्स हैं, तो उन सारे पोटेंशियल्स को नर्चर किया जाए, पोषित किया जाए, और जब वह व्यक्ति 16 साल, 17 साल, 18 साल का हो रहा है तो केवल वह एक एटीएम मशीन नहीं बन रहा है कि वो अपनी जीविकोपार्जन करने में सक्षम है।
जी।
एनईपी 2020 कहती है कि वह व्यक्ति जब 18-20 साल का हो रहा है, अपनी औपचारिक शिक्षा एनईपी 2020 के माध्यम से पूर्ण कर रहा है, तो केवल वह अपना जीविकोपार्जन करने के लिए ही सक्षम नहीं बन रहा है, वरन वो एक बहुत अच्छा दायित्ववान केवल इस देश का नहीं, एक वैश्विक नागरिक बन रहा है। आप जब वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं तो आपका दायित्व केवल आपके ही देश के प्रति नहीं होता है, आपका दायित्व संपूर्ण जगत के लिए होता है।
जी।
आप, आप कहते हो सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, मतलब जब आप सबके सुख और सबके निरामया होने की कामना कर रहे हैं कि सब स्वस्थ रहें, तो उसके लिए आपको ऐसे दायित्ववान पुरुषों को तैयार करके सोसाइटी को देना होगा जो कि इस बात को सुनिश्चित कर सकें कि न केवल उन्हें, केवल शारीरिक रूप से नहीं, मानसिक, बौद्धिक, आध्यात्मिक, चारित्रिक हर रूप से स्वस्थ होना है और अपनी पूरी सराउंडिंग्स को स्वस्थ रखना है।
जी।
तो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति या राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 जो बनाई गई है वो उसी दायित्ववान वैश्विक पुरुष को बनाने के लिए की गई है, क्योंकि पूरी दुनिया इस समय हमारे देश की तरफ देख रही है।
जी। जी।
आप लोगों को ध्यान होगा बचपन में, चूंकि अब नई शिक्षा नीति जो है वो छोटे-छोटे प्रादेशिक खेलों की भी बात करती है, तो हमारे तो उन प्रादेशिक खेलों में भी जीवन का सार छुपा हुआ था।
जी। जी, जी।
एक बहुत संयोग की बात होती है कि हम 2023 के अंदर अपनी आज़ादी के 75 वर्ष पूर्ण करते हैं और हम दो हज़ार सैंतालीस में 100 वर्ष की बात कर रहे हैं कि हमारे शतक होगा, हमारी आज़ादी के 100 वर्ष पूर्ण हो जाएंगे।
जी।
और ये अमृत काल जो अगले 25 साल, जिसमें से 2-3 साल निकल गए हैं, शायद अब हमारे पास अब 22-23 साल कुल बचे हैं।
जी।
आपको भी याद होगा देवेंद्र जी, और जो दर्शक देख रहे हैं उनको भी याद होगा कि सबने अपने बचपन में एक खेल खेला होगा, विष अमृत, जिसमें कि एक बच्चों का अपने साथियों का झुंड होता है और जो विष वाला होता है वो जैसे ही छू देता है वैसे ही आपको बैठ जाना है, और जो अमृत पक्ष है जैसे ही वो छुएगा आपको वापस खड़े होकर के दौड़ने लग जाना है और उन अमृत यानी कि सकारात्मक साथियों के झुंड को बढ़ाते जाना है।
जी, जी।
जो साथी ऑलरेडी विष मोड पे हैं, हाइबरनेटिव मोड पे हैं, उसको उठा के खड़ा करना है।
जी।
तो उस, उस खेल का मतलब केवल वहीं तक सीमित नहीं होता है। अब आप देखिए कि हमने सैंतालीस में आज़ादी पाई है और पिछले 50, 60, 70 साल में rights to this, rights to that, हमने अपने बहुत सारे अधिकारियों की बात कर ली है। अब हमें याद आ गया है कि अब हमें उस हाइबरनेशन से बाहर निकलना है और अब हमें अमृत काल में अपने दायित्वों की बात करनी है, और ताकि जब हम दो हज़ार सैंतालीस में पहुँचें तो जैसे कल मैं सुन रहा था कि ये कहा जा रहा था कि तीस हज़ार ट्रिलियन डॉलर की हमारी इकोनॉमी तक हम लेके जाएंगे। तो तीस हज़ार की ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी को कोई केवल बड़ा हुआ इंडस्ट्रियलिस्ट लेकर के नहीं जाएगा। उसके लिए हमको हर व्यक्ति, हर देश को जो उस वक्त हो सकता है 200 करोड़ की हमारी आबादी होगी, उसमें उस 200 करोड़ में से अगर 150 करोड़ से ज़्यादा व्यक्ति अपने दायित्वों का निर्वहन करना करते करते 10-15 साल हो चुके होंगे, तब जाकर के हम विश्वगुरु बन पाएंगे।
जी।
और उसके लिए जो मेन फीडिंग टाइम होता है वो यही नवीं कक्षा, आठवीं कक्षा, दसवीं कक्षा होती है, जिसकी कि आज आपने चर्चा करने के लिए मेरे को सौभाग्य दिया है।
जी, जी। जी, तो कक्षा नौवीं का आज का Social Science का विषय है और इसके अंतर्गत हम चर्चा कर रहे हैं शारीरिक शिक्षा और व्यक्तित्व विकास पर। और इस पर अगला जो प्रश्न मेरा रहेगा सर, जिस तरह के चैलेंजेस, जैसा कि मैंने चैलेंज एनईपी के साथ भी जोड़ा था, लेकिन जिस तरह के चैलेंजेस, जिस तरह की चुनौतियां इस समय बढ़ रही हैं, खासतौर पर स्वास्थ्य को लेकर, ऐसे में जो एकेडमिक एजुकेशन है, अगर हम बारहवीं तक बात करें तो academic education versus physical training, PT जिसका संक्षिप्त नाम है, एक्रोनिम है, तो क्या ये पर्याप्त है या इसमें संतुलन थोड़ा सा और बदलने की ज़रूरत है? क्योंकि जैसा कि आपने कहा कि संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास होना एक शिक्षार्थी को, तभी हम उसको मानेंगे कि वो पूर्ण रूप से तैयार हो चुका है।
देवेंद्र जी, एक आप केवल आप ही प्रश्न क्यों पूछें, मैं भी पूछ सकता हूँ प्रश्न।
जी, जी।
मेरा आपसे प्रश्न है कि आपके उस सबसे नज़दीकी परिचित व्यक्ति का आप नाम बताइए, जो आपके परिवार का सदस्य भी हो सकता है, आपका मित्र भी हो सकता है, या कोई भी हो सकता है, जो आपके जीवन के अंतिम समय तक आपके साथ देने के लिए आपके साथ रहने वाला है।
जी।
कौन होगा वो? वो हम नाम ले सकते हैं कि हमारे माता पिता होंगे, हमारे मित्र होंगे, हमारे हमारे जीवन साथी होंगे या हमारे बच्चे होंगे।
मैं किसी को नहीं ले सकते,
जी नहीं,
आप स्वयं होंगे।
इतिहास गवाह है कि कई बार आईसीयू में छोड़ करके चले जाते हैं, कई बार हमें पता ही नहीं होता है हम दुनिया के किस कोने में हैं और हमको कहाँ किस समय रहा है।
जी।
हमारे साथ सबसे अंत में जो शरीर रहने, जो रहने वाला है वो है हमारा देह, हमारा शरीर।
जी। जी।
और हमारे वैदिक विज्ञान में एक किसी शायद वांग्मय में कहीं पर स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि शरीर माध्यम खलुम धर्म साधनम।
जी।
आपको किसी भी दायित्व का निर्वहन करना है, आपको किसी भी अपने धर्म को पूरा करना है, तो उसमें सबसे ज़्यादा आपकी अगर कोई मदद करता है तो आपका शरीर करता है।
बिल्कुल, बिल्कुल ठीक बात, बिल्कुल।
ठीक है। अब उस शरीर को जो आपके सबसे अंत तक आपके साथ रहने वाला है, उसको उसके ध्यान रखने का दायित्व फिर आपका बनता है।
जी।
और क्या हो रहा है, ये विषय नवी कक्षा के अंदर ही क्यों डाला गया है? हालांकि थोड़ा सा अब जल्दी होने लग गई हैं चीज़ें। पहले जो प्यूबर्टी थी तो बारह, ग्यारह, बारह साल की उम्र से लेकर के तेरह, चौदह वर्ष तक आती थी, वो थोड़ा सा अर्ली हो गई है। परंतु फिर भी नवी कक्षा के छात्र छात्राएं जो होते हैं वह बाल्यावस्था को समाप्त करके किशोरावस्था में प्रवेश कर रहे होते हैं, और अब तो किशोरावस्था से युवावस्था में वो लोग आना शुरू कर चुके होते हैं।
जी।
तो इस समय यदि उनको केवल अपने देह के बारे में जानकारी मिले, अब यहाँ पर भी एक छोटा सा विषय सोचने का आता है कि देह का मतलब क्या है।
जी।
देह का मतलब केवल स्थूल शरीर नहीं है जो हम आंखों से देख पा रहे हैं।
जी।
देह में केवल शरीर नहीं होता है, देह में मन भी होता है, देह में जिसको इंग्लिश में एक शब्द कहा जाता है मेंटल स्टेचर भी होता है, और अंग्रेजी का एक और शब्द होता है जिसको कहा जाता है इंटेलेक्चुअल, जिसको हिंदी में मानसिक या बौद्धिक कहा जा सकता है।
जी। जी। जी।
तो एक मानसिक शरीर होता है, एक बौद्धिक शरीर होता है, एक शारीरिक जो संरचना आंखों से दिख रही है वो वाला शरीर होता है।
जी।
फिर उसके बाद में उस शरीर के द्वारा आप अपना किस तरह से समर्पित भाव से अपना कार्य कर रहे हैं, तो वो शरीर का फिर ऑरा बनता है जो कि आपका एक सामाजिक शरीर होता है।
जी।
तो वो सारे शरीरों की बात शारीरिक शिक्षा करता है।
जी, जी।
शारीरिक शिक्षा को आप केवल इस स्थूल शरीर तक सीमित नहीं करें, क्योंकि जो हमारा आधुनिक शारीरिक शिक्षा जो नया राष्ट्रीय शिक्षा नीति में आने वाला है वो सूक्ष्म शरीर और स्थूल शरीर दोनों की बात करेगा।
जी। जी।
तैत्तिरीय उपनिषद के अंदर एक पंचकोश का वर्णन किया गया है, जो कि अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश और आनंदमय कोश, पांचों कोशों की बात करता है। तो ठीक है, आनंदमय कोश तक जाने के लिए तो बहुत कठिन साधना की जरूरत होती है, उसके लिए फ़िलहाल मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा।
जी।
परंतु जो शुरू के जो दो या तीन कोश हैं उस स्तर तक भी अगर हम अपने देश के छात्र छात्राओं को लेके जाने में सक्षम हो जाएंगे तो निसंदेह हम जल्दी होंगे।
जी, जी। चलिए, बहुत महत्वपूर्ण और बहुत ही रोचक जानकारियाँ सर से हमें मिल रही हैं और हम इस चर्चा को आगे बढ़ाते हुए मैं सर से पूछना चाहूँगा कि अ, क्योंकि नौवीं कक्षा के विद्यार्थी काफ़ी समझदार होने लगते हैं और उनको लगता है कि वही सत्य है, जानते हैं और बाकी सब लोग जो जानते हैं वो ठीक नहीं है, उनको ही सब चीज़ का ज्ञान है और बहुत उत्साह में होते हैं। ऐसे में अ, क्योंकि व्यक्तित्व विकास की बात हो रही है, शारीरिक शिक्षा की बात हो रही है, तो दो चीज़ें मैं अलग-अलग आपसे सेपरेटली पूछना चाहूँगा कि शारीरिक शिक्षा के लिए युवाओं को क्या टिप्स देना चाहेंगे आपको आप कि क्या उनको ध्यान में रखना चाहिए?
देखिए, मैंने जैसा भी आपसे जिक्र किया था कि शारीरिक शिक्षा का मतलब केवल शरीर तक नहीं रह जाता है। शरीर के साथ साथ आपका जो न्यूट्रिशनल एस्पेक्ट्स है आपकी लाइफ में, सोशियो इकोनॉमिक एक बात की जाती थी तो पहले कहा जाता कि साहब ये तो गरीब का बच्चा है, इसको पोषक तत्व ज़्यादा नहीं मिल पाएंगे।
जी।
मेरा ऐसा मानना है कि अब चूंकि बहुत सारे न्यूक्लियर फैमिलीज हो गई हैं, एकल परिवार हो गए हैं, तो वहाँ पे तथाकथित जो गरीब नहीं हैं आर्थिक रूप से, मध्यम वर्ग हैं या उच्च वर्ग हैं, मेरे हिसाब से वहाँ का बच्चा जो है तुलनात्मक रूप से अध्ययन करने की बात आ रही है, सबके लिए नहीं कहा जा रहा है, परंतु अधिकतर वर्ग जो है वो जिस तरह से जंक फूड पे ज़्यादा डिपेंडेंट होता जा रहा है, लेस फाइबर फूड देता ज़्यादा लेता जा रहा है, तो उस हिसाब से तो पोषक तत्वों की कमी उस मध्यम वर्ग और उच्च वर्ग में भी आ रही है।
बिल्कुल ठीक बात।
उसके बदले जो निम्न वर्ग है जो केवल चना और गुड़ खा रहा है वो ज़्यादा अच्छे पोषक तत्व शरीर में ला रहा है, साथ के साथ में वो शारीरिक श्रम भी कर रहा है।
जी। जी।
तो कहने का बात यह है कि नवीं कक्षा या आठवीं दसवीं कक्षा या जो किशोरावस्था से युवावस्था के जितने भी हमारे भाई बहन हैं, छात्र छात्राएं हैं, पोषक तत्वों का ज़रूर ध्यान रखा जाए, फाइब्रस फूड ज़रूर खाया जाए, मौसमी फल ज़रूर खाए जाएं। और खाते समय एक चीज़ का जो सबसे ज़्यादा जिसको हम मनोमय कोश के अंदर भी अगर थोड़ा सा डीपली हम अध्ययन करते हैं तो ये है कि आप देखिए, हम भोजन करने से पूर्व में एक हाइजीनिक पर्सपेक्टिव से हाथ वगैरह धोते थे और हम एक भोजन मंत्र करते थे या एक अपने शरीर को प्रिपेयर करके अपने ब्रेन को इंस्ट्रक्ट करते थे। हमारी बॉडी का मैकेनिज्म क्या कहता है कि जब भोजन पक रहा है तो वो वह स्वादिष्ट भोजन नाक से बॉडी को, ब्रेन को इन्फॉर्मेशन दे रहा है, आँख उसको देख करके बता रही है कि हम क्या खा रहे हैं। साथ ही जब हमने आँख बंद करके भोजन पूर्व मंत्र बोला है तो हमने बॉडी में जितने भी डाइजेस्टिव हार्मोन जूसेस निकलने हैं, लार ग्रंथियां जो स्रावित होनी है, जो कि उसको पचाने में सहायक होंगी, तो हमको फुल्ली फोकस कंसंट्रेट होकर के खुशी खुशी वो भोजन करना है।
जी।
तो किशोरावस्था में या इस आयु वर्ग के बच्चे बच्चियों में मेरा निवेदन यही रहेगा कि आप जो भी भोजन कर रहे हैं, माता पिता ने, दादा दादी ने, बुआ मौसी जिसने भी प्रेम से बनाया है, नाक मुंह मत सिकोड़िए, खुशी खुशी उसको प्रसाद के रूप में स्वीकार कीजिए। मैं आपसे कहता हूँ, कुछ एक आप रिसर्च रेफरेंसेस ढूंढेंगे तो पाएंगे कि खुशी के भाव से स्वागत करके किया गया भोजन आपके शरीर में पोषक तत्वों का संचरण, परिसंचरण को बढ़ाएगा, ज़्यादा जागृत करेगा। दूसरी चीज़ जो कि हमें इस उम्र में पोषक तत्वों के साथ ध्यान रखनी है, क्या नहीं खाना है। डिप्रेशन की जो सिचुएशन सबसे ज़्यादा आती हैं वो एडल्टहुड के अंदर ही आती हैं, किशोरावस्था से युवावस्था में आती हैं। और ये वह समय होता है जब जब मैं किशोरावस्था में एंटर हुआ था तो मुझे लगता था कि मैं सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट व्यक्ति हूँ या मेरे फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं, मेरे माता पिता थोड़े से आउटडेटेड हैं या जो मेरे सीनियर्स हैं उनको बहुत नॉलेज है, हमें जो पता है वो आधुनिक दुनिया का पता है। इस तरह की एक फीलिंग्स हमारे अंदर आती हैं, आनी चाहिए, गलत नहीं है, परंतु जिनके लिए हमने सोचा था वो आज भी हमसे कहीं ज़्यादा अनुभवी होते हैं। बट जब हमें ऐसा लगता है उस सोच के कारण और हम अपने लक्ष्यों तक नहीं पहुंचने पाते हैं तो हम सबसे ज़्यादा अवसाद में भी हम ही आते हैं। हम का मतलब किशोरावस्था वाली आयु।
जी।
उस समय आप जब इस देश को एक मजबूत कंधे वाले युवाओं की ज़रूरत होती है और मजबूत देश, मजबूत इच्छा शक्ति और मजबूत मानसिक ताकत वाले लोगों की ज़रूरत होती है, उस वक्त यदि हमारा किशोर या हमारा युवा अवसाद में जा रहा है तो न केवल हमारा घर, हमारा परिवार, मोहल्ला, शहर या हमारा समाज, समुदाय या राष्ट्र सब कमज़ोर रहा है। भारत का युवा अवसाद के लिए जन्मा ही नहीं है। हमारे पास इतने साधन, इतने संसाधन हैं कि जहां आपके अंदर नकारात्मकता घर करने लग रही है, जहां आप अवसाद में जाना शुरू कर रहे हैं, तुरंत बैक टू बेसिक्स।
तुरंत अपने परिवार के साथ में बैठना शुरू कीजिए, माता पिता, बुआ, चाचा, जो भी थोड़ा सा वृद्ध परिवार है उनसे बातें कीजिए। अपने उन साथियों से बातें कीजिए जिनके साथ बैठ कर के आपको अच्छा लग रहा है और जो थोड़ा सा गाना गाना पसंद करते हैं, जो थोड़ा सा अभिनय करना पसंद करते हैं, जो सुबह शाम मैदान में जाकर के पसीना बहाना शुरू करते हैं, जिनको छत के ऊपर या घर के बाहर लॉन में गार्डनिंग करने का शौक है, तो वह आपके अवसाद को आने ही नहीं देगा।
जी।
अन्यथा जो ड्रग एडिक्शन, डोपिंग, वीड, कई ऐसी चीज़ों को हम आजकल देख रहे हैं कि आठवीं नवीं आठवीं नवीं के बच्चों के अंदर ये मतलब बड़ी डार्कर साइड है सोसाइटी की, कि हम लोग देख रहे हैं कि ये तेज़ी से बढ़ने लग रहा था ये प्रचलन। ठीक है, ईश्वर कृपा से वापस सब कुछ ठीक होने लगा है, पर जब भी ऐसा होने लगे तो तुरंत अपने दिमाग को उस नकारात्मक परिस्थिति से आपको हटाना है। ये एनईपी के अंदर भी कहा गया है।
जी, तो ये बहुत अच्छी जानकारी और उम्मीद करते हैं कि इस टिप्स को अगर आप फॉलो करेंगे, इन टिप्स को, तो अवसाद जाने की बजाय, अवसाद में जाने की बजाय एक मजबूत व्यक्तित्व के रूप में आप आगे बढ़ेंगे और मजबूत व्यक्तित्व बनकर आप आगे निकलेंगे। और चूँकि ये तो शारीरिक शिक्षा के टिप्स थे सर, मैं चाहूँगा कि कुछ व्यक्तित्व विकास के भी टिप्स दीजिए, क्योंकि एकेडमिक्स में कई बार चीज़ें होती हैं लेकिन बच्चे सिर्फ उसको एग्ज़ाम पास करने के लिए पढ़ते हैं। बहुत सारी ऐसे अनुकरणीय कहानियाँ, प्रेरक कहानियाँ या ऐसे महापुरुषों की बातें होती हैं, लेकिन उसको हम सिर्फ परीक्षा पास करने का एक माध्यम समझते हैं और उसको अपने जीवन में आत्मसात नहीं करते हैं। तो कुछ ऐसे टिप्स दीजिए जिससे कि उनके व्यक्तित्व को और बेहतर निखारने में उन्हें मदद मिले।
आ, बहुत बहुत ही सामयिक और बहुत ही मतलब जिसको कहना चाहिए कंटेम्प्रेरी नीड का प्रश्न है देवेंद्र जी।
जी।
आज चूँकि युवा दिवस है तो बार बार विवेकानंद जी को उद्धृत करने में मैं बिल्कुल भी गुरेज नहीं करूँगा।
बिल्कुल।
विवेकानंद जी ने कहा था कि इस देश के युवा को उतनी धार्मिक किताबें पढ़ने की आवश्यकता नहीं है जितनी या उनको फुटबॉल खेलने की आवश्यकता है या मैदान में जाने की आवश्यकता है।
क्या बात है।
ये उनके द्वारा कोटेड स्टेटमेंट है।
जी।
वाई, क्यों? देखिए, जब आप खेल रहे होते हैं, जब आप फिजिकली एग्जर्ट कर रहे होते हैं, तो उस वक्त आपकी सारी चेतनाएं एक साथ काम कर रही होती हैं।
जी।
एकेडमिक नॉलेज केवल आपने किसी कंप्यूटर की स्क्रीन या किसी किताब या किसी नोट्स को लिख करके पढ़ करके जो आपने अंदर डाल लिया है, वो आपका एक पक्ष है, वो आपका ज्ञानात्मक पक्ष हो गया, कॉग्निटिव एस्पेक्ट हो गया।
जी। पक्ष हो गया।
बाद में एक एक्शन होता है, क्रियात्मक पक्ष क्या होता है, ये मैं अपनी पिछली भी कई सारी क्लासेस के अंदर इसको रेफरेंस को मैं दे चुका हूँ कि मेरे को मेरे गुरुजी ने सिखाया कि यदि आप जंगल में जा रहे हैं और आपके सामने अचानक से कोई सांप आ जाए, शेर आ जाएगा तो आप क्या करेंगे?
जी।
तो गुरुजी ने कहा तुरंत दस पॉइंट्स लिख लीजिए कि आपके पास में कोई हॉर्न है या ब्लोइंग करने के लिए कोई विसिल है तो ज़ोर से बजाइए, आपके पास कोई माचिस की तीली है तो आग लगा दीजिए, आपके पास रस्सी है तो पेड़ पर चढ़ जाइए। इस तरह से आठ या दस चीज़ें आपको बता दी गई हैं जो कि आपने रेट ली हैं, किताब में लिख दी हैं और आपके दस में से साढ़े नौ नंबर आ गए हैं कि यदि मेरे सामने जंगल में शेर आ जाए तो क्या करना चाहिए। अब मैं वास्तव में जंगल में जा रहा हूँ और मेरे सामने शेर आ गया, मेरे दस में से साढ़े नौ नंबर आए, अब मुझे क्या करना चाहिए?
हम्म,
हास्यात्मक मतलब हास्यात्मक पक्ष की बात करें तो अब मुझे कुछ नहीं करना चाहिए, जो करना है शेर को ही करना है। <laughs> परंतु उसका दूसरा पक्ष क्या है कि मैंने दस में से साढ़े नौ नंबर नहीं लाए थे, मेरे दस में से पाँच या छः ही आए थे। परंतु जब वास्तव में मेरे सामने कोई शेर आया था तो सबसे पहले जो चीज़ थी वो मेरे अंदर की जीवट थी, वो मेरे अंदर का एक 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 जोश था, मेरे अंदर का एक सेल्फ कॉन्फिडेंस था कि जब तक मेरे में जान होगी तब तक तो मैं अपने आप को बचाने की कोशिश करूँगा। ये नहीं कि मैं दूजने लग गया, घबराने लग गया, डरने लग गया। या ऐसी कई चीज़ें हमारे को बताई गई हैं, समझाई गई हैं कि हम उन पक्ष से समझ लेते हैं कि वो किस फेज़ में आया है। अगर हम शांति से खड़े रहते हैं तो उसका पेट भरा हुआ है, वो अपने आप चला जाएगा। उसके मूवमेंट से, चलने फिरने के तरीके से ये सारी चीज़ें हम अपने बोध में ला सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये की चीज़ आती है कि जब आप खेल रहे हैं, मैं पूर्व में regional institute of education Ajmer में काफ़ी वर्षों तक अपनी सेवाएँ दी हैं। मैंने एक दिन देखा टेनिस कोर्ट के बाहर एक बड़ा सा पत्थर पड़ा था और हमारी ही एक छात्रा उस पर स्केच पेन, उससे बोर्ड मार्कर से लिख रही थी, never allow victory enter to your head and never allow losses enter to your heart.
क्या बात,
जीत को कभी दिमाग में मत घुसने दीजिए और हार को कभी दिल में मत घुसने दीजिए। ये खेल सिखा रहा है, ये एकेडमिक्स नहीं सिखा रहा है। इसलिए आप देखेंगे कि जो खिलाड़ी जीवन की शुरुआत में बहुत ज़्यादा खेल खेल रहा है, जीत भी रहा है और हार भी रहा है, तो जीवन में यदि गॉड फॉरबिड उसको आगे बहुत सारी खुशियाँ मिल रही हैं तो वो बिल्कुल आह्लादित होकर के नाच नहीं रहा है, या किसी कारण से कभी कोई दुख आ रहे हैं तो वो एकदम से अवसाद में नहीं जा रहा है। तो ये चीज़ सिखा रही है स्पोर्ट्स, ये चीज़ सिखा रही है physical education, how to digest victories and how to overcome from the losses. ऐसी बहुत सारे उदाहरण हैं, इमोशंस, सेंटिमेंट्स, उनको कैसे पार पाना है। मुझे किसी किशोरावस्था है, कई बार पैर फिसलता है, मेरे को जो मैं जिसको इच्छित मेरा व्यक्तित्व है उसको मैं नहीं पा पा रहा हूँ, तो मैं डिप्रेशन में जाने जाता हूँ। अन्य कई ऐसे साधन संसाधनों की मदद लेना बालक बालिकाएँ शुरू कर देते हैं जो कि उनकी देह के लिए, शरीर के लिए, इंटरनल जो ऑर्गन्स हैं उनके लिए नुकसानदायक होते हैं। परंतु यदि आप खेल से जुड़े हुए हैं, यदि आप परफॉर्मिंग आर्ट से जुड़े हुए हैं, यदि आप विजुअल आर्ट से जुड़े हुए हैं, तो आज आज मैं पढ़ रहा था वो <clears throat> अमृता प्रीतम जी का एक रेफरेंस था वो, तो उस वक्त क्या होता है कि आप यदि इन सारी चीज़ों से जुड़े हुए हैं और आपको यदि आपका इच्छित कोई कार्य पूरा नहीं भी हो रहा है तो आप अपनी उस पीड़ा को, उस दर्द को परिवर्तित कर रहे हैं अपनी लेखनी में, कविताओं में, पेंटिंग में या किसी स्कल्पचर की डिजाइनिंग में। तो क्या हो रहा है कि you are comfortably not only overcoming your sorrows, rather you are giving something to the society to set as an ideal and then masses may follow you.
गुड, बहुत अच्छी जानकारी, बहुत अच्छी बात सर ने बताई। और सर चलते चलते, क्योंकि अब समय समाप्त होने को है अपने सेशन का, तो मैं एक प्रश्न और पूछना चाहूँगा आपसे। खेलों को लेकर बच्चों में बहुत सारी भ्रांतियाँ होती हैं, ख़ासतौर पर जब उनको ये तय करना होता है कि उन्हें कौन सा खेल चुनना चाहिए, तो इसके बारे में कुछ टिप्स देना चाहेंगे आप, क्योंकि आपकी खेल के प्रति बहुत रुचि है और बहुत काम किया है आपने, तो आप कुछ ज़रूर उनकी मदद कर सकते हैं कि कौन सा खेल क्यों चुने वो।
देखिए, यहाँ पे दो चीज़ें हो जाती हैं कि पहली बात तो खेल क्यों खेले जाएं या खेल क्यों खेले जाते हैं। बहुत एक पुराना प्रिंसिपल है शिंडलर स्पेंसर का, मैं कई बार कोट कर चुका हूँ, थ्योरी ऑफ सरप्लस एनर्जी। हम जो भोजन ग्रहण कर रहे हैं उससे सपोज हमारे शरीर में 1500 कैलोरी का निर्माण हो रहा है और पूरे दिन भर शरीर को चलाने के लिए 1100 या 1000 कैलोरी हो रही है, तो जो 400-500 कैलोरी बच रही है उसका क्या करना है?
हम्म हम्म।
तो पहले लिए पहली बात तो उस 400-500 कैलोरी को उपयोग नहीं करोगे तो वो स्टोर होकर के नुकसान पहुंचाएगी, इसलिए खेलिए। दूसरा प्रश्न ये आता है आपका कि क्या खेलिए।
जी।
दो चीज़ों के लिए खेल खेला जाता है। <clears throat> पहली चीज़ के दो पक्ष होते हैं। एक पक्ष तो ये होता है कि खेल इसलिए खेलना है कि आपको आनंद आ रहा है और आप अपने उस समय का सदुपयोग कर रहे हो आनंद की प्राप्ति के लिए।
जी।
दूसरा पक्ष आता है कि आप खेल को स्वयं के सम्मान, राष्ट्र के सम्मान और अपने जीविकोपार्जन के रूप में यूज करना चाह रहे हो।
जी।
ये दो अलग अलग पक्ष होते हैं।
जी।
तो एक अगली बार की चर्चा में इसको अपन आगे बढ़ा देंगे कि हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट, वंशानुक्रम एवं वातावरण, इन दोनों का समेकित रूप से अध्ययन करने के बाद ही हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि हमें किस खेल की ओर अपने बच्चों को उद्धृत करना चाहिए, अपने बच्चों को आगे बढ़ाना चाहिए, क्योंकि वही इस बात को निर्धारित करेंगे कि फ्यूचर में ये किसमें अच्छा एक्सेल कर सकते हैं।
चलिए, तो बहुत अच्छी जानकारियाँ और बहुत ही उपयोगी सत्र रहा आज का, और इसके लिए मैं आपका सर बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा हमारे छात्रों और हमारे दर्शकों से जुड़ने के लिए। डॉक्टर अतुल दुबे हमारे साथ जुड़े और व्यक्तित्व विकास तथा शारीरिक शिक्षा पर आज आपको उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी जानकारियाँ दी। उम्मीद करते हैं आपको ये सत्र पसंद आया होगा और काम का रहा होगा। और अब आपसे लें अनुमति से पहले एक ज़रूरी सूचना दे दूं। हमें आपको ये बताते हुए खुशी हो रही है कि C I T N C E R T इस वर्ष के लिए अखिल भारतीय बच्चों की शैक्षिक ई कंटेंट प्रतियोगिता की घोषणा कर चुका है। यदि आप एक शिक्षक, शिक्षक प्रशिक्षक, छात्र या स्वतंत्र शैक्षिक ई कंटेंट निर्माता हैं तो आप प्रतियोगिता के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ ई कंटेंट भेजने के लिए आमंत्रित हैं। अधिक जानकारी और प्रवेश फॉर्म के लिए आप सी I T की वेबसाइट देखें अथवा स्क्रीन पर जो क्यू आर कोड दिख रहा है उसको स्कैन करें, यहाँ से आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। प्रविष्टि भेजने की अंतिम तिथि 20 जनवरी 2024 है। तो इसी के साथ दीजिए अनुमति मुझे यानी देवेंद्र त्रिपाठी को, लेकिन आप बने रहिए लगातार ई विद्या के साथ। आप सभी का शुक्रिया, नमस्कार।